हेलो भाइयों, कैसे हो? उम्मीद है आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। तो ये trigonometry की दूसरी वीडियो है। इससे पहले मैंने trigonometry की एक वीडियो चैनल पे अपलोड कर दी है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो चैनल में जाइए और वो वीडियो को ज़रूर देखिए जिसमें मैंने trigonometry को बेसिक से स्टार्ट किया है। और इस वीडियो के अंदर भी हम क्या करेंगे, अच्छी क्वालिटीज़ के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो एसएससी के अंदर पूछे गए हैं। और इन वीडियो को आप जब देखेंगे तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि एसएससी के अंदर कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो, सीजीएल की करते हो, CHSL, MTS, CPO, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की आप प्रिपरेशन करते हो, इवन रेलवे की भी करते हैं आप, बैंकिंग की भी करते हैं, तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि किस तरीके का क्वेश्चन trigonometry के अंदर से पूछा जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। वीडियो के एंड तक बने रहिए, पूरी वीडियो ज़रूर देखिए ताकि आपको अच्छे से अंदाज़ा लग जाए, आइडिया लग जाए कि कैसे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है। If sin A plus sin square A बराबर one, then the value of cos square A plus cos की power four A is. CGL mains 2015 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है और ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। हर साल अलग अलग एग्जाम्स में वैल्यू को चेंज करके ये इस तरीके का क्वेश्चन पूछता है। ओके, यहाँ देखिए sine A plus sine square A आपको वन दिया है और आपसे पूछा है cos square A plus cos की पावर फोर ए की क्या वैल्यू होगी। तो अगर साइन स्क्वायर को हम देखें और यहाँ वन देखें, इसको लेफ्ट में लेकर जाएंगे तो ये साइन स्क्वायर यहाँ के माइनस साइन स्क्वायर हो जाएगा, तो वन माइनस साइन स्क्वायर और लेफ्ट में साइन ए बचेगा, मतलब लेफ्ट साइड में साइन ए और राइट में ये वैल्यू राइट में चली जाएगी, तो वन माइनस साइन स्क्वायर है। और आपको पता है, इससे पहले वाली वीडियोस में भी मैंने एक्सप्लेन किया था कि trigonometry की फर्स्ट आइडेंटिटी से one minus sine square A को हम लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर ए। Trigonometry की फर्स्ट आइडेंटिटी क्या होती है? Sine square theta plus cos square theta बराबर वन। तो उसको ही यूज करके मैंने लिख दिया one minus cos sine square A बराबर कॉस स्क्वायर ए। तो यहां से आपको साइन ए मिल गया कॉस स्क्वायर ए। इसका ये मतलब हुआ कि जहां पर कॉस स्क्वायर ए दिखेगा वहां हम साइन ए रख देंगे, ये वैल्यू की जगह पे हम साइन ए रखेंगे। यहाँ कॉस स्क्वायर ए दिखता है तो यहाँ हम साइन ए रखेंगे, प्लस यहाँ कॉस की पावर फोर है और यहाँ ए की वैल्यू साइन ए है, तो कॉस स्क्वायर फोर, फोर को हम तो ये लिख सकते हैं, फोर को टू लिखेंगे और फिर पूरे का स्क्वायर कर सकते हैं। तो साइन कॉस स्क्वायर ए यहाँ पर हम क्या रख देंगे, साइन ए, यहाँ साइन ए रखेंगे तो स्क्वायर हो जाएगा, तो साइन स्क्वायर ए।
मतलब आपने इसको चेंज कर दिया इस तरीके से, sine A plus sine square A, और ये तो ऑलरेडी दिया है कितना, वन, तो इसकी भी वैल्यू वन हो जाएगी, मतलब आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बस इसमें आपको कुछ करना नहीं था, आपको trigonometry की फर्स्ट आइडेंटिटी याद रखनी है, sine square A plus cos square A बराबर वन। बस आपको ये याद रखना है, ये त्रिकोणमिति की पहली आइडेंटिटी होती है, यही आपको याद रखना है। मैंने इसको चेंज कैसे किया था, साइन स्क्वायर ए को राइट में ले जाकर, ये वैल्यू को राइट में ले जाकर मैंने चेंज किया था। कॉस स्क्वायर ए बराबर ये राइट में जाएगा तो one minus sine square A हो जाएगा, तो one minus sine square A बराबर हम कॉस स्क्वायर ए भी रख सकते हैं। ओके, तो one minus sine square A बराबर कॉस स्क्वायर ए मैंने पुट किया। तो बस आपको इसको याद रखना है, ये अच्छे से याद रखना है, sine square A plus cos square A बराबर वन, ये trigonometry की फर्स्ट आइडेंटिटी होती है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये आपका दूसरा क्वेश्चन है, if sine three ए बराबर cos A minus twenty six where three A is an acute angle then the value of A is. CGL mains 2014 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है और ये क्वेश्चन एक फिक्स पैटर्न का क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। थ्री ए एक एक्यूट एंगल है और ए की वैल्यू आपसे पूछा है कि ए का मान, मतलब ये ये वैल्यू पूछा है, इसमें से कौन सी वैल्यू ए की वैल्यू है। देखिए यहाँ लिखा है साइन थ्री ए और राइट साइड में कॉस की वैल्यू लिखी है ब्रैकेट के अंदर। तो थोड़ा सा अगर एक लॉजिक डिस्कस करूं आपसे कि साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, sine 90 minus theta cos theta होता है। साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है। या फिर कॉस 90 माइनस थीटा कहूं, कॉस 90 माइनस थीटा तो आप कहेंगे साइन थीटा। ऐसे ही टैन, यहाँ साइन कॉस में जाता है, कॉस साइन में जाता है, तो टैन कॉट में जाता है और कॉट टैन में जाएगा, सेक कोसेक में जाएगा और कोसेक सेक में जाता है। कब होता है, 90 माइनस थीटा के साथ ये कहानी चलती है। ओके, तो साइन 90 माइनस थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा लिख सकते हैं, और कॉस 90 माइनस थीटा को हम साइन थीटा लिख सकते हैं। इसका ये मतलब हुआ कि ये वैल्यू जो लिखी है और ये वैल्यू जो लिखी है और ये वैल्यू जो लिखी है, ये वैल्यू जो लिखी है, देखिए इन दोनों का समेशन 90 डिग्री है। इन दोनों को अगर जोड़ दूं, ये वाला एंगल थीटा और 90 माइनस थीटा अगर जोड़ दूं, जोड़ने के बाद थीटा से माइनस थीटा कट जाएगा, 90 बच जाता है। मतलब साइन जब कॉस में जाता है तो एंगल का समेशन 90 डिग्री होता है, एंगल का समेशन 90 डिग्री। कॉस साइन में जाता है तो देखिए एंगल का समेशन, सम मतलब जोड़, थीटा माइनस थीटा कट गया, 90 बच जाएगा। तो साइन कॉस में जाएगा तो एंगल का समेशन 90 डिग्री होता है। मतलब आप ऐसे कहिए कि ये ए, ए ये अगर आप कहेंगे ऐसे कि यहाँ का जो एंगल है और इसका जो एंगल है इनका समेशन 90 डिग्री होता है। तो यहाँ साइन कॉस में गया तो ये एंगल थ्री ए और ये वाला angle A minus A minus twenty six, इनका समेशन 90 डिग्री। बस आपको यही करना था, साइन कॉस में गया तो ये एंगल और ये एंगल को दोनों को जोड़ के 90 डिग्री कर देना था। तो थ्री ए और ए कितना होता है, फोर ए, और माइनस ट्वेंटी सिक्स को राइट में ले जाकर 90 के साथ जोड़ेंगे तो 116 हो जाएगा। सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा 29, ए की वैल्यू 29, चार दूना के आठ, चार नौ छत्तीस। ओके, तो ए मिल गया आपको 29, मतलब आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो बस आपको इस तरीके का अगर पैटर्न दिखे, साइन कॉस में जा रहा है, तो आपको बस इतना याद रखना है, एंगल का समेशन 90 कर देना है, इन दोनों को जोड़ के 90 कर देना है। साइन कॉस रहे तो ये सब करना है, सेक का कोसेक के साथ हो या टैन का कॉट के साथ हो, इस तरीके का रिलेशन दे तो आपको बस क्या करना है, दोनों एंगल को जोड़कर 90 डिग्री कर देना है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, if tan x बराबर साइन 45 कॉस 45 प्लस साइन 45 then the value of x is, मतलब x की वैल्यू पूछा है, ये वैल्यू आपसे पूछा है, x आपसे पूछा है। CGL mains 2015 का क्वेश्चन है, चार ऑप्शन दिया है, x basically angle है, ओके, डिग्री में दे रखा है 30, 45, 60, 90। देखिए एकदम आसान क्वेश्चन है, कुछ है नहीं। इस क्वेश्चन को आप जब ही कर पाएंगे जब आपको टेबल पता होगा, trigonometry का टेबल याद होगा, वैल्यू पता होगी कि साइन 45 क्या होता है, कॉस 45 क्या होता है, साइन पैंता-, साइन 30 क्या होता है, वो आपको याद है तो बिल्कुल कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर जिन भाई को नहीं याद होगा तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, मैंने ऑलरेडी वहाँ पर अच्छे से एक्सप्लेन किया है, आपको याद करना भी नहीं पड़ेगा, एक ट्रिक के थ्रू मैंने बताया है, वहाँ आप जाके देखिए तो आपको ज़िंदगी में कभी भी टेबल याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ट्रिक से आप सब कुछ सीख जाएंगे। ओके, तो देखिए कुछ करना नहीं था इसके अंदर। tan x left side में साइन 45 कितना होता है, one upon under root two होता है, कॉस 45 भी सेम होता है one upon under root two, और साइन 30 कितना होता है, हाफ होता है। तो यहाँ से देखिए one upon under root two under root two, ये वन अपॉन टू हो जाएगा और इधर क्या होगा वन अपॉन टू, तो one upon half half one होता है, मतलब tan x बराबर वन आ गया। कब पॉसिबल होगा, जब x की वैल्यू 45 होगी तो tan 45 वन आता है, मतलब बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। X कब वन होता है, यहाँ tan x one कब होता है, जब x आप 45 रखेंगे tan 45 की वैल्यू वन होती है, तो थोड़ा रिवर्स सोचना था इसको। ओके, तो b की वैल्यू, बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा 45 डिग्री। इजी क्वेश्चन था। ओके, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये आपका चौथा क्वेश्चन है, if five cos theta plus twelve sine theta बराबर थर्टीन तेरह है, थीटा जीरो से नाइन्टी के बीच में लाई कर रहा है, then the value of sine theta is, मतलब आपसे साइन थीटा की वैल्यू पूछा है। CGL mains 2015 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है। ओके, आपसे साइन थीटा पूछा है और ये आपको इक्वेशन दे रखी है साइन कॉस के फॉर्म में। तो यहाँ से अगर सॉल्व करके निकालने जाएंगे, बहुत मतलब स्क्वायरिंग करके सॉल्व करेंगे तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। हमें साइन थीटा निकालना है, तो सुनिए कैसे हम इसको अच्छे से ट्राई करते हैं इस क्वेश्चन को देखिए, और बहुत ईजी तरीके से ट्राई करेंगे। यहाँ फाइव लिखा है, यहाँ ट्वेल्व लिखा है और यहाँ थर्टीन लिखा है। तो फाइव ट्वेल्व थर्टीन हमें पता होता है कि राइट एंगल ट्रायंगल का ट्रिपलेट होता है फाइव थर्ड ट्वेल्व और थर्टीन, राइट एंगल ट्रायंगल का ट्रिपलेट होता है। ओके, राइट एंगल ट्रायंगल का ट्रिपलेट क्या होता है, फाइव ट्वेल्व थर्टीन। तो अगर मैं इस थर्टीन को डिवाइड कर दूं लेफ्ट साइड में तो फाइव अपॉन ट्वेल्व थर्टीन, ये थर्टीन इसके नीचे आएगा तो five upon thirteen cos theta plus twelve upon thirteen sine theta बराबर वन, ये आ गया। अब देखिए फाइव यहाँ कॉस लिखा है, ये फाइव अपॉन थर्टीन लिखा है। कॉस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस या फिर एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस। तो कॉस थीटा क्या हो जाएगा, ये भी तो कॉस ही लिखा है बेसिकली, तो कॉस और कॉस क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर हो जाएगा। या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि ये हमारा कॉस हो गया, कॉस थीटा, और ये भी कॉस थीटा ही था, plus twelve upon thirteen opposite perpendicular upon hypotenuse, ये भी साइन हो गया, साइन इंटू साइन थीटा बराबर वन। तो देखिए cos theta cos theta cos square theta, sine theta sine theta sine square theta बराबर वन, सेटिस्फाई कर गया। मतलब ट्वेल्व अपॉन थर्टीन की जगह पे मैंने क्या रखा है, साइन थीटा, तो साइन थीटा की क्या वैल्यू हो जाएगी, ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, मतलब आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके का क्वेश्चन एग्जाम में आए तो आपको ये लॉजिक, ये ट्रिक फॉलो करना है। ओके, कोई दूसरा मेथड नहीं फॉलो करना है, सबसे आसान तरीका है। अगर इसी क्वेश्चन में यहाँ साइन की जगह पे कॉस थीटा पूछता तो कॉस थीटा की क्या वैल्यू होती, फाइव अपॉन थर्टीन, पाँच बटा में तेरह हो जाता। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ओके, ये आपका पांचवा क्वेश्चन है। If sec theta minus tan theta बराबर one upon under root three, then the value of sec theta into tan theta is, CGL mains 2015, चार ऑप्शन। ओके, आपसे ये वैल्यू पूछा है sec theta into tan theta क्या होगा, और आपको जो कंडीशन दी है sec theta minus tan theta one upon under root three दिया है। तो देखिए इसको करने का दो तीन तरीका है, लेकिन मैं सबसे आसान तरीका आपको बताऊंगा।
अगर मैं यहाँ से कोई ऐसा थीटा सर्च कर लूँ, ऐसा थीटा सर्च कर लूँ जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर जाए, तो वो थीटा अगर इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा तो वही थीटा उठाकर यहाँ हम पुट कर देंगे और आंसर हमें मिल जाएगा। तो ज़रा हम पहले थीटा को वन बाय वन चेक करते हैं। अगर थीटा मैं थर्टी रख दूं तो सेक थर्टी क्या होता है? देखिए अगर आपको सेक थर्टी नहीं आता है तो आप कॉस थर्टी पे चले जाइए, मेंटली कॉस थर्टी पे जाइए। Cos thirty root three by two होता है, तो सेक थर्टी क्या होगा? Two upon root three, two upon root three minus tan thirty क्या होता है? One upon under root three, one upon under root three. तो नीचे बेस से में two minus one one, one upon under root three. देखिए थर्टी पे ही सेटिस्फाई कर गया, राइट साइड में one upon under root three है, मतलब थीटा को मैंने थर्टी डिग्री रखा तो थर्टी पे ही सेटिस्फाई कर गया। अगर नहीं सेटिस्फाई करता तो हम फोर्टी फाइव देखते, फिर हम सिक्सटी भी देख लेते फटाफट। टेबल याद है तो देखिए इन सब में बिल्कुल टाइम आपको नहीं जाएगा। तो थर्टी पे ही, पहली वैल्यू पे ही ये सेटिस्फाई कर गया, मतलब ये जो डाटा सेट किया गया है वो थीटा is equals to तीस डिग्री पे सेट किया गया है। उठाकर बस यहाँ तीस रख देंगे थीटा के जगह पे। सेक तीस कितना होता है, अभी मैंने यहाँ लिखा देखिए two upon under root three into tan तीस कितना होता है, one upon under root three. बस टू वन जा टू और नीचे थ्री आएगा आपका। रूट थ्री रूट थ्री कितना होता है, रूट नाइन और रूट नाइन थ्री बन जाता है, टू बाई रूट थ्री, मतलब ये ऑप्शन आपका करेक्ट था। आप दूसरे मेथड से भी जा सकते थे, sec theta minus tan theta one upon under root three है तो sec theta plus tan theta क्या होता, रूट थ्री हो जाता। Trigonometry की सेकेंड आइडेंटिटी से, सेकेंड आइडेंटिटी क्या होती है, sec square theta minus tan square theta बराबर वन, ये सेकेंड आइडेंटिटी होती है trigonometry की। तो मैंने पहले भी आपसे कहा था इसको दो पार्ट में आप ब्रेक कर सकते हैं, sec theta minus tan theta और sec theta plus tan theta, sec theta plus tan theta. पहली वीडियो में बहुत डिटेल तरीके से मैंने इस पे बात की है। वन, तो sec theta minus tan theta, sec theta plus tan theta one, second identity है। तो sec theta minus tan theta आपको दिया था one upon under root three, यहाँ रख देते और फिर यहाँ डिवाइड कर देते तो sec theta plus tan theta root three मिल जाता आपको, और फिर sec theta minus tan theta मिल गया, sec theta plus tan theta मिल गया। दोनों इक्वेशन को सॉल्व करते, घटा देते तो सेक थीटा भी मिलता, टैन थीटा भी मिलता, उठा के फिर यहाँ रखते। लेकिन इस तरीके से बहुत ज़्यादा लेंदी पड़ जाएगा, कुछ स्टूडेंट को ये मेथड आता भी होगा, ओके। लेकिन मैं कहता हूँ कि इस तरीके के क्वेश्चन को आप ये सेटिस्फैक्शन वाला मेथड यूज़ करिए कि थीटा उठा के फटाफट पुट करना और चेक करना कि कौन सा थीटा कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ओके। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं।
ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है। If seven sine square theta plus three cos square theta बराबर चार दिया है, then the value of tan theta is, theta is acute, मतलब थीटा जो एंगल है वो एक्यूट है। ओके, जीरो से नाइन्टी के बीच में है। CGL mains 2015 चार ऑप्शन है और आपसे पूछा है कि tan थीटा बताओ क्या होगा। ये कंडीशन आपको दे रखी है और tan थीटा पूछा है, ओनली tan थीटा। और डाटा देखिए कितना आसान आसान दिया, one upon under root three, मतलब अगर थीटा तीस हो जाए तो तीस tan तीस की value one upon under root three. फिर यहाँ रूट थ्री दिया है, साठ हो जाए थीटा तो tan साठ कितना होता है रूट थ्री, और थीटा पैंतालीस हो जाए तो tan पैंतालीस वन होता है, और यहाँ टू बाई रूट थ्री दिया है। ओके, मतलब डाटा बहुत आसान दिया है, थीटा की वैल्यू एकदम आसान आसान पे सेट करके दिया है और tan थीटा पूछा है। तो जरा हम इस कंडीशन को चेक कर लेते हैं कि एक के बाद एक थीटा सेटिस्फाई करके क्या तीस तीस पे सेटिस्फाई कर रहा है। अगर मैं थीटा को तीस लूँ तो तीस पे ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है या नहीं, सिक्सटी लेके चेक कर लूँ, पैंतालीस लेके चेक कर लूँ। ओके, तो अगर इस कंडीशन को थीटा सेटिस्फाई कर जाता है वही थीटा उठा के हम यहाँ रख देंगे, मिल जाएगा हमें। लेकिन अगर आप थोड़ा ट्रेडिशनल तरीके से करने जाएंगे, प्रॉपर तरीके से इसको इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, फिर tan थीटा निकालेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा। तो सबसे पहले 30 डिग्री रखते हैं, साइन यहाँ थीटा 30 रखेंगे तो साइन 30 वन अपॉन टू, एक बटा दो स्क्वायर है तो एक बटा फोर हो जाएगा, और यहाँ सात लिखा है तो यहाँ हम सात लिख देंगे, यहाँ सात है प्लस थ्री, यहाँ तीस रखेंगे तो कॉस तीस कितना होता है रूट थ्री बाई टू, और स्क्वायर है तो रूट हट जाएगा तो थ्री हो जाएगा, और बाई टू था, टू का स्क्वायर फोर होता है, तो तीन थ्री के नौ, नौ सात सोलह, सोलह बटा में चार, फोर वन जा फोर, फोर फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, चार आ गया। ये तो theta is equals to thirty degree पे ही सेटिस्फाई कर गया, पहले ही पे सेटिस्फाई कर गया, चार राइट में है, चार आ गया। कितना आसान डाटा सेट करके रखा है, theta is equals to thirty degree पे ही सेटिस्फाई कर गया, मतलब यहाँ अगर तीस रख दें तो tan तीस कितना होता है one upon under root three, मतलब आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इससे पहले वाला भी क्वेश्चन मैंने सेटिस्फैक्शन पे ही कराया और ये वाला क्वेश्चन भी देखिए ऐसा ही है। तो आपको अपने दिमाग में इस तरीके का जो मेथड है कि थीटा उठाकर अपने माइंड से गेस करके यहाँ पुट करना और पुट करके आंसर लेकर आना, इस मेथड पे भी आपका माइंड एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा चलना चाहिए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। और इस तरीके का क्वेश्चन, इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको टेबल अच्छे से याद होना चाहिए। और अगेन कहता हूँ, अगर आपको टेबल नहीं आती तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए वहाँ पर देखिए, मैंने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है। ओके, टेबल को वहाँ आपको याद नहीं करना पड़ेगा, मैंने ट्रिक के थ्रू बताया है कि कैसे आप हमेशा के लिए टेबल को याद कर सकते हैं, कभी नहीं भूलेंगे। ओके, तो इस तरीके का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, याद रखिएगा। ये एक सेट पैटर्न है, ज़रूर पूछा जाएगा आने वाले पेपर्स में। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका सातवां नंबर क्वेश्चन है, इफ x बराबर a sine theta minus b cos theta, y बराबर a cos theta plus b sine theta, then which of the following is true.
CGL mains 2015 का क्वेश्चन है और ये चार ऑप्शन है। ऑप्शन देखिए, स्क्वायरिंग करके जोड़ा है, X square plus Y square, X square minus Y square, X square plus Y square. इसका मतलब कि इसको भी स्क्वायर किया है और इसको भी स्क्वायर किया है, और करने के बाद फिर या तो जोड़ा है या तो फिर घटाया है। ओके, तो हम स्क्वायर करके जोड़ के भी देखेंगे, घटा के भी देखते हैं। तो पहले स्क्वायरिंग कर देंगे दोनों साइड, तो यहाँ स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ भी स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ स्क्वायर कर देते हैं, यहाँ भी स्क्वायर हो जाएगा। अब अगर पहले नज़र अगर रखें कि जोड़ के देखें तो देखिए लेफ्ट का लेफ्ट में जुटेगा एक्स स्क्वायर और ये Y square is equals to, यहाँ देखिए स्क्वायर होल स्क्वायर है और ये वैल्यू ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे ब्रेक हो जाएगी और ये value a minus A plus B के होल स्क्वायर पे ब्रेक हो जाएगी। तो जब a minus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे तो माइनस टू ए बी निकल कर आता है। तो minus two, two A B sine theta cos theta, यहाँ प्लस की वजह से प्लस टू ए बी निकल कर आएगा, तो plus two A B cos theta sine theta, तो जोड़ने के बाद माइनस वाला प्लस से कट जाता है और फिर क्या निकल कर आएगा, A square plus B square, A square plus B square. तो ए के प्लेस पे ए साइन थीटा है तो A square sine square theta, और यहां पर देखिए A square cos square theta, तो ए स्क्वायर कॉमन कर देंगे तो sine square theta cos square theta one बच जाएगा, मतलब A square into one A square. यहां से और क्या निकलेगा, B square cos square theta, वहां से B square sine square theta, B square common तो cos square theta plus sine square theta one बन जाएगा, तो B square into one B square. और जो नेगेटिव वैल्यू थी पॉजिटिव वैल्यू से कट गई, मतलब minus two A B sine theta cos theta plus two A B sine theta cos theta cut गया। ये आपको मिल गया, ये ऑप्शन में है, बिल्कुल है आपका डी ऑप्शन। मतलब ये क्वेश्चन अगर आपसे कहूँ तो ये मेंटली करने वाला क्वेश्चन था, बहुत आसान क्वेश्चन था। और अब अगर आप सब्ट्रैक्ट करके ट्राई करेंगे तो सब्ट्रैक्ट करके सब्ट्रैक्शन से नहीं होने वाला, सब्ट्रैक्ट करके ट्राई करेंगे तो नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। आप ट्राई करिएगा, जोड़ने के बाद ये मिल गया हमें, मतलब डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये मेंटली बस यूज हुआ है फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square plus two A B, ये फॉर्मूला, और ए माइनस बी का होल स्क्वायर का formula A square plus B square minus two A B. पहला वाला प्लस वाला फॉर्मूला यहाँ यूज हुआ है और ये माइनस वाला फॉर्मूला यहाँ यूज हुआ है। ओके, और ब्रेक करने के बाद फिर जोड़ा गया है, दोनों को जोड़ा गया है तो ये मिल गया है। तो मैंने डायरेक्टली मेंटली इस क्वेश्चन को कर दिया है।
आप अच्छे से ज़रा एक बार पेन कॉपी लेकर बैठिए और इसको ट्राई करिए, आपको खुद समझ में आएगा कि कौन सा टर्म कट जाता है और कौन सा टर्म कॉमन करने के बाद आइडेंटिटी बन जाती है। ओके, और फिर आपको ये ईजिली मिल जाएगा। तो इस तरीके का क्वेश्चन मेंटली भी आपको उड़ाना सीखना है, लेकिन उससे पहले आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेनी है, मैथमेटिक्स में कमांड बना लेनी है, ताकि एक बार आप अच्छे से मैथमेटिक्स पे कमांड अपनी बना लेंगे तो इस तरीके का क्वेश्चन आप मेंटली उड़ा देंगे, बिल्कुल मेंटली उड़ाएंगे। बस डाटा को देखकर आपको आपका माइंड डाटा देखेगा, तुरंत चलना चालू कर देगा कि इस क्वेश्चन को कैसे करना है। लेकिन ये होता कब है? जब आपकी मैथमेटिक्स पे कमांड होगी, आपने बहुत सारी प्रैक्टिस की होगी और आपने माइंड से बहुत ऐसे क्वेश्चंस को उड़ाया होगा, तो नया क्वेश्चन भी बनेगा तो आपका माइंड चलना चालू हो जाएगा और उस क्वेश्चन को भी आप उड़ा दोगे। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये आपका आठवां नंबर क्वेश्चन है। If tan theta minus cot theta बराबर zero and theta is positive acute angle, मतलब थीटा जीरो से नब्बे के बीच में है, then the value of tan theta plus पंद्रह tan theta minus पंद्रह is. CGL mains 2015 का क्वेश्चन है और चार ऑप्शन है। देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है। यहां लिखा है tan theta minus cot theta zero लिखा है, तो मैं आपसे कहूं कि ऐसा थीटा क्या हो सकता है कि जीरो आ जाए, तो आपका दिमाग थीटा को जाना चाहिए थीटा बराबर 45 डिग्री पे। tan 45 वन होता है, कॉट 45 भी वन होता है, वन माइनस वन कट जाएगा, जीरो हो जाएगा। मतलब थीटा 45 सेटिस्फाई कर गया इस कंडीशन को। अगर थीटा 45 सेटिस्फाई कर गया ये आसान कंडीशन को, थीटा को उठा के 45 यहाँ यहाँ थीटा के जगह पे रख देंगे, यहाँ रख देंगे, यहाँ रख देंगे, तो 45 और 15 कितना होता है 60। tan 60 ऊपर से मिला, tan 60 कितना होता है रूट थ्री। यहाँ 45 माइनस पंद्रह तीस, tan 30 कितना होता है one upon root three, one upon under root three, root three पलट के ऊपर चला जाएगा तो root three into root three root nine और रूट नाइन थ्री बन जाता है, मतलब ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन था, ओके, मेंस का ही पूछा हुआ क्वेश्चन था। Tan theta minus cot theta zero दिया है और थीटा एक्यूट एंगल है, मतलब जीरो से नाइन्टी के बीच में ही थीटा है, तो ये कंडीशन कब सेटिस्फाई करेगी, जब थीटा 45 आप लेंगे तो ही ये जीरो आ सकता है, अदरवाइज ना थर्टी पे आएगा ना पैंतालीस पे, पैंतालीस पे, पैंतालीस पर आएगा, ना थर्टी पे आएगा, ना सिक्सटी पे आएगा, ना नाइन्टी या जीरो किसी पे नहीं आएगा, ओनली थीटा 45 पे इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, the value of cot इकतालीस, कॉट बयालीस, कॉट तैंतालीस, कॉट चौवालीस, कॉट पैंतालीस, कॉट छियालीस, कॉट सैंतालीस, कॉट अड़तालीस, कॉट उनचास इज.
CGL mains 2015 का पूछा है, चार ऑप्शन दिया है, मतलब सब गुणा में वैल्यू है, बीच में गुणा है, मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई है, सब गुणा में। 41 से चालू हुआ है और उनचास पे जाके ख़त्म है, मतलब 41 डिग्री और यहाँ उनचास। ओके, ये सब डिग्री में है, आपको याद रखना है ये सब। ओके, तो देखिए यहाँ कॉट इकतालीस लिखा है और यहाँ कॉट उनचास लिखा है, तो उनचास और इकतालीस कितना होता है? उनचास और इकतालीस नब्बे होता है। ओके, यहाँ बयालीस लिखा है और यहाँ अड़तालीस लिखा है, इसको भी अगर जोड़ दूँ तो ये भी नब्बे होता है। तैंतालीस और सैंतालीस को जोड़ूँ तो नब्बे, चौवालीस और चौवालीस और छियालीस को जोड़ दूँ तो नब्बे, बचेगा सिंगल चालीस। और आपको एक कंडीशन याद रखनी है कि कभी भी ऐसा हो कि दो एंगल का जोड़ अगर नब्बे डिग्री हो जाए, ये कंडीशन याद रखनी है कि दो एंगल का सम नब्बे हो जाए तो cot A into cot B बराबर वन होता है, ये याद रखना है। और सेम टैन के भी साथ है, टैन ए टैन बी बराबर वन होता है, ये आपको याद रखना है। Cot A cot B one होता है, tan A tan B one होता है। तो यहाँ क्वेश्चन कॉट के फॉर्म में दिया था और इन दोनों का समेशन नब्बे, इनका इनका नब्बे, तो प्रोडक्ट वन हो जाएगा, मतलब कॉट इकतालीस और कॉट उनचास का प्रोडक्ट वन हो जाएगा। प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लिकेशन। बयालीस, कॉट बयालीस और कॉट अड़तालीस का प्रोडक्ट वन हो जाएगा, कॉट तैंतालीस और सैंतालीस का वन हो जाएगा, कॉट चौवालीस और कॉट छियालीस का प्रोडक्ट वन हो जाएगा। अकेला बेचारा कॉट पैंतालीस बच जाएगा, यहाँ सबसे वन निकल कर आएगा और कॉट पैंतालीस भी वन होता है, मतलब one into one into one into one into one सब वन हो जाएगा, आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यही क्वेश्चन कॉट अगर टैन के फॉर्म में रहता तो भी आंसर आपका वन ही आता, क्योंकि टैन पैंतालीस भी वन ही होता है, कॉट पैंतालीस भी वन होता है। ओके, तो इस पे आपको अच्छे से कमांड कर लेनी है कि जब दो एंगल का समेशन 90 होता है तो ये सब आपको अच्छे से याद रखना है। इस पे अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन बनाया जाएगा एग्जाम में, इवन बहुत बार पूछा भी गया है, कभी टैन देकर, कभी कभी यहाँ इकतालीस बयालीस तैंतालीस दिया तो कुछ और देकर पूछा जाएगा, कुछ और भी दे सकता है, टैन भी दे सकता है, फिर साइन कॉस के फॉर्म में भी पूछा जा सकता है। ओके, आगे हम और क्वेश्चन करेंगे ऐसे, तो इस पे आपको और डिटेल में समझ में आएगा। फिलहाल के लिए आप ये सब अच्छे से अपने माइंड में सेट कर लीजिए कि अगर टैन रहेगा, कॉट रहेगा तो इस तरीके से आपको करना है। ओके, अगले क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। ये आपका दसवां क्वेश्चन है, value of sec square theta minus sine square theta minus two sine की power four theta upon two cos की power four theta minus cos theta is. CGL mains 2015 का क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है। ओके, यहाँ ब्रैकेट कर लेंगे हम, इस ब्रैकेट के बाहर माइनस है। ओके, अब देखिए हमें इसको सॉल्व करके आंसर लेकर आना है। तो हम दो तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मैं चाहता हूं कि आपके माइंड में एक से ज़्यादा मेथड चले ताकि आपकी कमांड बहुत अच्छी हो जाए मैथमेटिक्स के ऊपर, ट्रिग्नोमेट्रिक अगर आप पढ़ रहे हैं तो इसके भी ऊपर। ओके, देखिए यहां लिखा है से साइन स्क्वायर थीटा, यहां माइनस टू साइन की पावर फोर, यहां कॉस की power four minus cos square. यहां से ऊपर से अगर साइन स्क्वायर कॉमन कर लूं और नीचे से कॉस स्क्वायर कॉमन कर लूं तो ये सेक स्क्वायर थीटा लिख लेते हैं पहले, सेक स्क्वायर थीटा माइनस ऊपर से साइन स्क्वायर कॉमन कर लेते हैं और नीचे से कॉस स्क्वायर कॉमन कर लेते हैं। तो ऊपर ब्रैकेट में क्या बचेगा देखिए, यहाँ साइन स्क्वायर कॉमन करेंगे तो यहाँ वन बचेगा माइनस यहाँ टू साइन की पावर फोर है तो साइन स्क्वायर बाहर निकल गया तो अभी भी साइन स्क्वायर थीटा बचेगा क्योंकि फोर्थ पावर है, दो पावर निकलेगी तो दो पावर बच जाएगी। इधर साइन कॉस स्क्वायर आपने बाहर किया तो टू कॉस स्क्वायर थीटा और इधर माइनस वन बच जाएगा। तो ये जो ब्रैकेट में लिखा है one minus two sine square theta और two cos square theta minus one, ये दोनों वैल्यू कॉस टू थीटा का फॉर्मूला होता है। आपको याद रखना है कॉस टू थीटा का फॉर्मूला। एक तो पहला ये याद रखना है कि one minus two sine square theta, दूसरा याद रखना है two cos square theta minus one, और क्या याद रखना है cos square theta minus sine square theta, और एक टेन के फॉर्म में होता है one minus tan square theta upon one plus tan square theta. और आपको एक और याद रखना है कॉस टू थीटा का, कॉस की power four theta minus sine की पावर फोर थीटा, ये वैल्यू कॉस टू थीटा के बराबर होती है। पहले वीडियो में इस पर बहुत डिटेल तरीके से मैंने डिस्कस किया है। यूजुअली ये सब सबको पता होता है, लेकिन इस पे मैंने बहुत अच्छे तरीके से बताया है कि ये कॉस की power four theta minus sine की पावर फोर थीटा कैसे कॉस टू थीटा होता है। तो इतना आपको कॉस टू थीटा के बारे में सब याद रखना है। तो यहाँ one minus two sine square theta है, वो भी cos two theta, two cos square theta minus one है, वो भी आपका कॉस टू थीटा ही होता है। मतलब ये पूरा ब्रैकेट इस ब्रैकेट से कट जाएगा, जब इक्वल है दोनों तो कट जाएगा। तो यहाँ देखिए सेक स्क्वायर थीटा और साइन बाई कॉस क्या होता है टेन, और स्क्वायर है तो टेन स्क्वायर थीटा। वापस से बात आके खड़ी हो जाती है कि ये sec square theta minus tan square theta क्या लिखा है, ट्रिग्नोमेट्रिक की सेकंड आइडेंटिटी लिखी है जिसको हम वन कहते हैं। Sec square theta minus tan square theta one होता है। ओके, पहले वीडियो में मैंने इसको भी बहुत डिटेल तरीके से बताया है कि आपको first identity sine square theta plus cos square theta और दूसरी identity sec square theta minus tan square theta one होती है। मतलब इसका आंसर आपका वन हो जाएगा। ओके, तो बस कॉमन करना है और फॉर्मूला लग गया और कुछ नहीं। तो ये तो एक पहला मेथड था जो फॉर्मूले के थ्रू गए। अब देखिए ये आपका साइन कॉस सेक में दिया है और वैल्यू जो आंसर आया है वन आया है, न्यूमेरिक वैल्यू। तो हम क्या करेंगे, अपने साइड से थीटा पुट कर लेंगे और ऐसा थीटा पुट करेंगे जो जिसकी वजह से ये आपका जो टर्म लिखा है नॉट डिफाइन ना हो। तो थीटा अगर सपोज हम जीरो पुट कर लेते हैं, theta is equals to zero, तो सेक जीरो कितना होता है, सेक जीरो वन होता है, सेक जीरो वन और वन का स्क्वायर तो वन ही होगा, सेक जीरो वन होता है, स्क्वायर करेंगे तो वन आएगा, माइनस साइन जीरो, थीटा को हमने जीरो पुट कर दिया, साइन जीरो जीरो होता है, साइन जीरो जीरो सब जीरो, ऊपर से पूरा जीरो मिल गया, जीरो अपॉन, और नीचे देखिए कॉस जीरो वन होता है, वन की power four one, two into one two, cos zero one होता है, वन का स्क्वायर वन, तो टू माइनस वन यहाँ से वन आएगा, तो जीरो अपॉन वन कितना आएगा, जीरो आएगा, और यहाँ से निकल के क्या आया, वन आया, तो वन माइनस जीरो क्या हो जाएगा, वन। ऐसे भी आप कर सकते थे, एक थीटा उठाकर यहाँ पर पुट कर देते, आंसर आ जाता। थीटा को मैंने जीरो रख दिया तो आंसर वन मिल गया। ओके, तो इस तरीके से भी आपका माइंड चलना चाहिए कि क्वेश्चन अगर ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्म में दिया है और आंसर आपका न्यूमेरिक वैल्यू दिया है रियल नंबर के फॉर्म में, तो आप थीटा पुट करिए और देखिए रियल नंबर क्या आता है सॉल्व करने के बाद। अगर आ गया ऑप्शन मैच कर गया तो आंसर पे आप क्लिक करिए, ऐसे भी आप कर सकते हैं। ओके, तो इस वीडियो में टोटल हम लोगों ने 10 क्वेश्चन सॉल्व किया और 10 का दसों क्वेश्चन CGL mains का पूछा हुआ क्वेश्चन था और अच्छी क्वालिटी का क्वेश्चन था, जिसमें मैंने आपको फॉर्मूले के थ्रू भी समझाया और आपको डायरेक्ट थीटा पुट करके भी रखना सिखाया कि कैसे आपको करना है। तो होप आपने अच्छे से इस वीडियो को अगर देखा होगा तो आपको बहुत सी चीज़ें इसमें समझ में आ गई होगी, आपको फॉर्मूला समझ में आ गया होगा और थीटा की वैल्यू कैसे पुट करके फटाफट आंसर लेकर आते हैं। तो ये ट्रिग्नोमेट्रिक की दूसरी वीडियो थी। इसके बाद भी मैं ट्रिग्नोमेट्री को आगे कंटिन्यू करूंगा और डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज़ के क्वेश्चंस कराऊंगा जो एग्जाम में पूछा गया है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, CGL की कर रहे हैं, CHSL की कर रहे हैं, CPO की, MTS की, इवन आप रेलवे की भी कर रहे हैं, बैंकिंग की भी कर रहे हैं, तो ये सब बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होगा। क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक के अंदर तो यही है, कोई नई ट्रिग्नोमेट्रिक तो रेलवे वालों के लिए अलग है नहीं, ना बैंकिंग के लिए अलग है, ना एसएससी के लिए अलग है, सब एक ही जैसा है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो पर बने रहिए, पूरा देखा करिए वीडियो, चैनल पे को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि जब भी वीडियोस अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और आप वीडियो को देखिए और अपनी पढ़ाई को अच्छे से चैनलाइज करिए, अच्छे से पढ़ाई को कंटिन्यू करिए और कोई ना कोई गवर्नमेंट एग्जाम को ज़रूर क्रैक करिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। ओके, तब तक के लिए आप अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे से कंटिन्यू रखिए।